Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, ऐसे ही आप सबने एक नाम और सुना होगा जो लोगों में बहुत ही पसंदीदा है और उसका नाम है शकरकंद, यानी कि Sweet Potato. शकरकंद अपने स्वाद के कारण लोगों में बहुत ही ज़्यादा पसंदीदा है। आज आप जानेंगे शकरकंद खाने के फ़ायदे और नुकसान के बारे में। दोस्तों, शकरकंद को आप कच्चा और पक्का कर दोनों रूप में खा सकते हैं। कुछ लोग इसे आग में पकाते हैं और इसके बाद खाते हैं। इसकी बहुत सारी किस्म आपको दुनिया भर में आसानी से मिल जाएंगे। जो शकरकंद लाल किस्म के होते हैं उसके गूदे सूखे और ठोस होते हैं और जो शकरकंद सफ़ेद और पीले रंग के होते हैं उनके गूदे के अंदर बहुत ज़्यादा रस होता है। जो शकरकंद लाल किस्म के होते हैं उनकी खुशबू अलग ही होती है। जब आप उन्हें उबाल कर खाते हैं तो आपको और भी ज़्यादा पोषक तत्व मिल जाते हैं। इसके अंदर बीटा कैरोटीन की मौजूदगी होती है। चलिए आज हम ये वीडियो में शकरकंद के फ़ायदे और नुकसान के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पे यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन यानी कि घंटी के बटन को दबा दीजिए, जिससे आने वाले मेरे सभी वीडियोस की आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जो दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए आगे बढ़ते हैं शकरकंद के फ़ायदों के साथ। नंबर वन, शकरकंद के गुण बचाए प्रतिरक्षा प्रणाली। दोस्तों, इसमें vitamin C, vitamin B complex, iron और फास्फोरस के साथ साथ बीटा कैरोटीन पाया जाता है, जो हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाने में मदद करते हैं और हमारे शरीर को विभिन्न प्रकार की परिस्थितियों और बीमारियों से बचाते हैं। नंबर टू, शकरकंद खाने के फायदे करें सूजन कम। मीठे आलू में यानी कि शकरकंद में आम आलू की तरह ही एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। हालांकि ये दोनों एक परिवार के सदस्य नहीं हैं। मीठे आलू में सूजन को कम करने वाले ये गुण इसमें मौजूद बीटा कैरोटीन, विटामिन सी और मैग्नीशियम की उपस्थिति के कारण होते हैं। इसी कारण यह आंतरिक और बाह्य सूजन को कम करने में मदद करता है। नंबर थ्री, शकरकंद के लाभ अस्थमा के लिए। दोस्तों, नाक, श्वास नली और फेफड़ों में कफ जमने के इलाज के लिए मीठे आलू प्रभावी है, जिससे अस्थमा से भी राहत मिलती है। मीठे आलू के ये गुण इसमें मौजूद सुगंध के कारण होते हैं।
नंबर फोर, मीठे आलू के फायदे ब्रोंकाइटिस में। मीठे आलू में मौजूद विटामिन सी, आयरन और अन्य पोषक तत्व ब्रोंकाइटिस के इलाज में मदद करते हैं। माना जाता है कि मीठा आलू शरीर को गर्म करने में सक्षम होता है। संभवतः यह अपनी मिठास और अन्य पोषक तत्वों के कारण शरीर के तापमान को प्रभावित करता है। मीठा आलू ब्रोंकाइटिस से पीड़ित लोगों के लिए फायदेमंद है, साथ ही फेफड़े में जमा कफ को निकालने में मदद करता है। नंबर सिक्स, शकरकंदी के फायदे गठिया से छुटकारा दिलाने में। इसमें मौजूद बीटा कैरोटीन, मैग्नीशियम, जिंक और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स गठिया के इलाज के लिए बेहद महत्वपूर्ण होते हैं। गठिया संबंधित दर्द को कम करने के लिए जिस पानी में मीठे आलू को उबाला गया हो, उस पानी को जोड़ों पर लगाने से गठिया का दर्द कम हो जाता है। नंबर सेवन, शकरकंद के लाभ पाचन को रखे अच्छा। आम आलू की तुलना में मीठे आलू में अधिक फाइबर होता है, साथ ही इनमें मैग्नीशियम पाया जाता है। इन कारणों से यह पाचन के लिए काफ़ी उत्कृष्ट खाद्य पदार्थ है। मीठे आलू में स्टार्च पाया जाता है जो इन्हें पाचन में मदद करता है। मीठे आलू पेट और आंतों के लिए सुखदायक होते हैं, इसलिए इन्हें पचाने में किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होती है और ये आपके पाचन को भी अच्छा रखते हैं। नंबर एट, शकरकंद खाने के फायदे कैंसर में। दोस्तों, बीटा कैरोटीन, एंटीऑक्सीडेंट और एंटी कार्सिनोजेनिक पदार्थ मीठे आलू के छिलके को रंग देने में मदद करते हैं। इसमें मौजूद बीटा कैरोटीन और विटामिन सी विभिन्न प्रकार के कैंसर, मुख्यतः बृहदांत्र, आंतों, किडनी और अन्य आंतरिक अंगों के इलाज के लिए बहुत ही फायदेमंद है। Sweet potato benefits for stomach ulcer, यानी कि मीठे आलू के फायदे स्टमक अल्सर के लिए। मीठा आलू पेट और आंतों के लिए सुखदायक होता है। इसमें मौजूद vitamin B complex, vitamin C, beta carotene, potassium और कैल्शियम पेट के अल्सर को ठीक करने में बहुत प्रभावी है। इसके अलावा मीठा आलू खाने से कब्ज और एसिड की समस्या नहीं होती, जिससे अल्सर की संभावना कम हो जाती है। मीठे आलू में मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी अल्सर के दर्द और सूजन को कम करने में मदद करते हैं। नंबर नाइन, डायबिटीज़ के लिए शकरकंद के फायदे। अपने नाम के विपरीत मीठा आलू मधुमेह के लिए बहुत फायदेमंद है। यह इंसुलिन के उचित स्राव और कार्य में मदद करता है, जिसके कारण रक्त शर्करा का स्तर नियंत्रित रहता है, इसलिए मधुमेह रोगी के लिए फायदेमंद होता है। आप इसका सेवन कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन या चावल की जगह कर सकते हैं।
नंबर टेन, शकरकंद का उपयोग रखे बॉडी को हाइड्रेटेड। मीठे आलू में फाइबर पाया जाता है जो शरीर में पानी की मात्रा को बनाए रखने में मदद करता है। यह शरीर में जल संतुलन बनाए रखता है। आपको हाइड्रेटेड रखने के लिए, आपकी कोशिकाओं को अच्छे से काम करने के लिए ये मदद करता है। नंबर इलेवन, शकरकंद के फायदे वजन बढ़ाने में। मीठे आलू मीठे होते हैं और इसमें अच्छी मात्रा में स्टार्च के साथ साथ स्वस्थ विटामिन, खनिज और कुछ प्रोटीन पाया जाता है। इसके अलावा वो पचाने में बहुत आसान होते हैं। इस प्रकार यह बहुत अधिक ऊर्जा प्रदान करते हैं और वजन बढ़ाने में बहुत फायदेमंद होते हैं। Sweet Potato के अन्य लाभ। इसका सेवन धूम्रपान, शराब और तंबाकू जैसी आदतों को छोड़ने में मदद करता है। यह धमनियों और नसों के स्वास्थ्य के लिए अच्छे हैं क्योंकि यह नसों की दीवारों की रक्षा करते हैं। बीटा कैरोटीन और फास्फोरस होने के कारण यह नेत्र और हृदय स्वास्थ्य के लिए भी फायदेमंद है। तो दोस्तों, शकरकंद यानी कि Sweet Potato के फायदे जानने के साथ साथ उसके नुकसान या साइड इफ़ेक्ट्स भी जानना उतना ही ज़रूरी है। तो आइए उसके बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों, मीठे आलू में उच्च मात्रा में ऑक्सलेट होता है। शरीर में ऑक्सलेट की अत्यधिक मात्रा होने पर यह दाने के रूप ले लेता है। कैल्शियम ऑक्सलेट गुर्दे की पथरी का निर्माण करता है, जो गुर्दे की पथरी का सबसे आम रूप है। जिन लोगों को गुर्दा खराब है और जिन्हें पित्ताशय की थैली के कार्य में परेशानी होती है, उन्हें मीठे आलू का सेवन चिकित्सक परामर्श के बाद ही करना चाहिए। मीठे आलू में एक प्रकार की चीनी होती है जिसे मैनिटॉल कहा जाता है। अगर आपका पेट जल्दी खराब हो जाता है तो यह आपके पेट के दर्द का कारण बन सकती है। अगर आपको मैनिटॉल युक्त पदार्थों के प्रति असहिष्णुता है यानी कि एलर्जी है तो, तो मीठे आलू का सेवन नहीं करें। कुछ मामलों में मैनिटॉल का उपयोग सूजन और दस्त का कारण हो सकता है। मीठे आलू में ग्लाइसेमिक इंडेक्स का स्तर कम होता है, लेकिन इसका गलत तरह से भोजन में उपयोग आपके ग्लाइसेमिक इंडेक्स को भी प्रभावित करता है। उबले हुए मीठे आलू का कम से कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स स्तर 44 होता है। यदि लेकिन यदि मीठे आलू को 45 मिनट के लिए पकाया जाए तो इसमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स का स्तर 94 हो जाता है। अतः रोग प्रबंधन और रक्त शर्करा वाले व्यक्तियों को मीठे आलू का सेवन सही तरीके से तैयार करके करना चाहिए। यदि आप कम मात्रा में स्वस्थ तरीके से तैयार करके मीठे आलू का सेवन करते हैं तो यह स्वस्थ, पौष्टिक और स्वादिष्ट भोजन है, जिसका स्वास्थ्य पर कोई भी हानि हानिकारक प्रभाव नहीं है। तो दोस्तों, आशा रखता हूँ कि आज का मेरा ये वीडियो देखने के बाद आपको शकरकंद के फ़ायदे और नुकसान के बारे में उपयोगी इन्फॉर्मेशन मिली होगी।
आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा ये लाइक और कमेंट करके अवश्य बताएं तथा इसको अपने दोस्तों और परिवारजनों में खूब शेयर करें। यदि आप कोई स्पेसिफिक सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिखें, मैं वो सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। Thank you.